हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? लीजिए, मैं आ गई हूँ economics का syllabus लेकर। मैं हूँ पूजा मेहता और मैं मेरे YouTube चैनल studynatic में आप सभी स्टूडेंट्स का welcome करती हूँ। स्टूडेंट्स, आपने सर्चिंग चालू कर दी है कि यूट्यूब पर आप सारे अपने सब्जेक्ट्स के syllabus को देख लें। आज मैं आपके सामने economics का syllabus लेकर आई हूँ। इससे पहले मैंने अकाउंटेंसी का एंड बिजनेस स्टडीज़ का भी syllabus अपलोड कर दिया है। ये cbse का syllabus है, बट मोस्टली मिलता जुलता ही इसी तरह का स्टेट बोर्ड का भी syllabus होता है बच्चों। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि पूरे साल भर में आपको economics में पढ़ना क्या-क्या है, क्या ऐसा पढ़ाया जाता है economics में जो आप लोगों को क्लास 11th में पढ़ना जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर economics के बारे में थोड़ा सा डिटेल में दिया हुआ है। ये कोर्स में इसलिए बताया गया है ताकि आप economics का syllabus देखने से पहले ये जान लें कि economics होती क्या है। देखिए बच्चों, आज पेंडेमिक के दौर में हम देख रहे हैं, हम बार-बार अपने न्यूज़ चैनल में सुन रहे हैं कि हमारी इकनॉमी पूरी तरह से ध्वस्त हो गई है। तो वही इकनॉमी क्या होती है, उसका बेसिक क्या होता है, यह सारी चीज़ें आपको economics के अंदर पढ़ाई जाती हैं। अब economics के ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं, जो बेसिक इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट हैं और डेवलपमेंट ऑफ इकोनॉमी रीजनिंग है, यह सब ऑब्जेक्टिव्स में बताया जाता है। साथ ही साथ क्या बताया जाता है लर्नर को, role of nation building and sensitivity of the economic issue that is nation facing today. अभी के दौर में नेशन कौन-कौन सी इकोनॉमिक इशू फेस कर रहा है, यह भी इसमें पढ़ाया जाएगा। Equipment with basic tool of economics, ये भी इसमें पढ़ाया जाता है। Development of understanding that there can be more than one view of any economic issue, यह सारी चीज़ों को जानने के लिए मेन इकोनॉमिक सब्जेक्ट को क्लास 11th में बच्चों ऐड किया गया है। अब हम शुरू करते हैं बच्चों economics के syllabus के साथ। syllabus में थ्योरी पार्ट जो होता है वो 80 मार्क्स का होता है और जो प्रोजेक्ट वर्क होता है वो 20 मार्क्स का होता है। इसकी unit part A and part B में डिवाइड होती हैं। पार्ट ए में स्टेटिस्टिक्स ऑफ economics को पढ़ाया जाता है और जबकि पार्ट बी में इंट्रोडक्टरी माइक्रो economics पढ़ाई जाती है। यूनिट 1 के अंदर आपको इंट्रोडक्शन पार्ट पढ़ाया जाता है और यूनिट 2 में collection, organisation and presenting of data पढ़ाया जाता है। यह दोनों मिलकर टोटल 13 मार्क्स के क्वेश्चन इसमें एग्जाम में आते हैं। फिर यूनिट 3 होती है जिसमें स्टेटिस्टिकल टूल एंड इंटरप्रिटेशन को पढ़ाया जाता है जो कि 27 मार्क्स का होता है। अब पार्ट बी के अंदर जो माइक्रो economics होती है उसके अंदर यूनिट 4 में उसका इंट्रोडक्शन पढ़ाया जाता है जो 4 मार्क्स का होता है। यूनिट 5 के अंदर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम एंड डिमांड को पढ़ाया जाता है जो 13 मार्क्स का होता है। यूनिट 6 के अंदर प्रोड्यूसर बिहेवियर एंड सप्लाई पढ़ाई जाती है जो 13 मार्क्स का होता है।
और यूनिट सेवन के अंदर form of market and price determination under perfect competition with simple applications पढ़ाया जाता है, जो टेन मार्क्स का होता है। इस तरह यह फोर्टी मार्क्स का होता है और ये फोर्टी मार्क्स का होता है और और टोटल एटी मार्क्स का आपका पूरा थ्योरेटिकल पार्ट होता है। उसके बाद पार्ट सी के अंदर ट्वेंटी मार्क्स का आपको प्रोजेक्ट वर्क स्कूल की तरफ से दिया जाता है। देखिए स्टूडेंट्स, Commerce के अंदर हर सब्जेक्ट में आपको 20 मार्क्स का एक प्रोजेक्ट वर्क दिया जाता है और 80 मार्क्स का थ्योरेटिकल पेपर होता है। वैसा ही economics के अंदर भी होता है। अब इसके पार्ट ए के अंदर स्टेटिस्टिक्स ऑफ economics को पढ़ाया जाता है, जिसमें क्या पढ़ाया जाता है? Collection, organisation and presentation of qualitative and quantitative information. Qualitative information जो मात्रा में होती है और क्वांटिटेटिव इंफॉर्मेशन जो क्वांटिटी में होती है, उनको किस तरह से कलेक्शन किया जाता है, उनका किस तरह से ऑर्गेनाइजेशन किया जाता है और किस तरह से प्रेजेंटेशन किया जाता है, economics के अंदर यह आपको पढ़ाया जाता है। साथ ही साथ some basic statistical tool analysis करना सिखाया जाता है, इंटरप्रेट करना सिखाया जाता है। साथ ही साथ वेरियस इकोनॉमिक डाटा जो होते हैं उनको किस तरह से यूज़ किया जाता है, इसके पार्ट ए में बताया जाता है। अब इसकी जो यूनिट वन होती है इंट्रोडक्शन, जैसा कि मैंने बताया कि जब भी आप कोई नई चीज़ सीखते हैं तो सबसे पहले उसका इंट्रोडक्शन पार्ट पढ़ाया जाता है। इंट्रोडक्शन में सबसे पहले क्या बताते हैं, what is economics, meaning, scope, function, importance of statistics in economics. इसके यूनिट टू में collection, organisation and presentation of data पढ़ाया जाता है। अब कलेक्शन ऑफ डाटा क्या होता है? प्राइमरी डाटा होता है और सेकेंडरी डाटा होता है। किस तरह से हम प्राइमरी डाटा को कलेक्ट करते हैं, सैम्पलिंग के थ्रू करते हैं। सेकेंडरी डाटा को कैसे कलेक्ट करते हैं? प्राइमरी डाटा जिसे हम डायरेक्ट जाके इकट्ठा करते हैं और सेकेंडरी डाटा जो हम न्यूज़पेपर के थ्रू, टीवी के थ्रू, मतलब हम सेकेंडरी चीज़ों से कलेक्ट करते हैं, उन्हें सेकेंडरी डाटा कहा जाता है। Organisation of data, meaning and type of variable, frequency distribution, यह सब इसमें बिल्कुल बेसिक पढ़ाया जाता है। क्योंकि बच्चों क्या है, देखिए आप अभी अभी क्लास 11th में आए हैं, आपके लिए ये सारी चीज़ें नहीं हैं, तो जो आपको जो बेसिक है वो पढ़ाया जाता है। साथ ही साथ presentation of data, tabular presentation and diagrammatic presentation of data, geometric form, frequency diagram, arithmetic line graph, यह सारी चीज़ें इसमें बताई जाती हैं। नेक्स्ट इसकी होती है students unit three, statistical tool and the interpretation. जितने भी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स एंड सॉल्यूशन होते हैं वो इस यूनिट के अंदर होते हैं बच्चों। इसमें न्यूमेरिकली आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करना पड़ता है, बिल्कुल बेसिक चीज़ें इसमें बताई जाती हैं। Measure of central tendency, arithmetic mean, median and mode पढ़ाया जाता है। Measure of dispersion, absolute dispersion and relative dispersion इसके अंदर पढ़ाया जाता है बच्चों। कोरिलेशन पढ़ाया जाता है, meaning and properties, Scatter diagram, Spearman Mark correlation, measure of correlation, Karl Pearson method, ये सारी इसके अंदर पढ़ाई जाती हैं। Introduction to the index number, meaning, type, wholesale price index. देखिए बच्चों, ये नाम देख के आप ज़्यादा डरिए मत, यह बिल्कुल नाम है और इनकी डेफिनेशन है और इनके प्रोग्राम्स हैं। जैसे जैसे आप करते जाएंगे वैसे वैसे आपको ये आते चले जाएंगे। इस तरह से ये पूरा पार्ट इसमें कवर किया जाता है। अब इसका नेक्स्ट आता है part B, introductory micro economics. देखिए यहाँ पर क्लास 11 के अंदर माइक्रो economics पढ़ाई जाती है। इसमें इंट्रोडक्शन बताया जाता है माइक्रो economics का एंड मैक्रो economics का, पॉजिटिव एंड नॉर्मेटिव economics को भी बताया जाता है। साथ ही साथ what is economy, central problem of economy, what, how and for whom to produce, concept of production possibility, ये सारी चीज़ें यूनिट 4 के अंदर इंट्रोडक्शन पार्ट में पढ़ाई जाती है। उसके बाद आती है यूनिट 5। यूनिट 5 के अंदर आता है consumer equilibrium and demand, consumer equilibrium, meaning of utility, marginal utility, law of diminishing marginal utility, condition of consumer equilibrium using marginal utility analysis, यह इसके अंदर पढ़ाया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट होता है indifference curve analysis for consumer equilibrium, the consumer budget, the preferences of the consumer and condition of the consumer equilibrium unit 5 के अंदर इंक्लूड होता है। Demand, market demand, determinants of the demand, demand schedule, यह सारी चीज़ें इसके अंदर समझाई जाती हैं कि ये सारी चीज़ें होती क्या हैं। इनको पढ़ने से आपको बेसिक जो होते हैं ना वो सब समझ में आ जाते हैं। फिर जब आप बड़ी क्लास में जाते हैं तो आपको और अच्छे से चीज़ें समझ में आ जाती हैं। यूनिट 6 होती है, इसमें प्रोड्यूसर बिहेवियर एंड सप्लाई को समझाया जाता है, meaning of the production function, short run, long run, total product, average produce and marginal product, यह समझाया जाता है। Return to a factor, cost, average fixed cost, revenue, producer equilibrium, यह सारी चीज़ें इसके अंदर हमको पढ़ाई जाती हैं। Supply, market, determine the supply, supply schedule. देखिए बच्चों क्या होता है, जब आप क्लास 11th की पढ़ाई चालू करते हैं तो आपको हो सकता है लगेगा कि जो Commerce की पढ़ाई है उतनी भी इजी नहीं है जितना लोग उन बातें करते हैं कि भैया Commerce ले लो इजी पड़ेगा। Economics थोड़ा सा टफ पड़ता है, Economics के कॉन्सेप्ट थोड़े से टफ पड़ते हैं, लेकिन जब आप ध्यान से इसको पढ़ते हैं और जब आप मुझसे इसको पढ़ेंगे तो आपको डेफिनेटली ये ज़रूर पसंद आएगी। मैं बहुत जल्दी इसके वीडियोस बनाना स्टार्ट करूंगी, जिसके बाद आपको इसके कॉन्सेप्ट क्लियर होने लग जाएंगे। नेक्स्ट यूनिट होती है इसकी unit 7, form of market, price determination under perfect competition with simple application, perfect competition, other market forms, simple application of demand and supply, यह इसकी यूनिट 7 में पढ़ाया जाता है। अब और लास्ट में आता है प्रोजेक्ट इन इकोनॉमिक्स, जिस तरह से दूसरे सब्जेक्ट में प्रोजेक्ट दिए जाते हैं उसी तरह इकोनॉमिक्स में प्रोजेक्ट दिए जाते हैं। इकोनॉमिक्स बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट होता है। हमारे आज के माहौल में इकोनॉमिक्स के बारे में आपको जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हम पढ़ते रहते हैं, न्यूज़ में देखते हैं, न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं कि अभी इकोनॉमी क्या हाल चल रहा है। तो इकोनॉमी का कैलकुलेशन कैसे किया जाता है, हम कैसे जानते हैं कि हमारी इकोनॉमी क्या है, कैसे रिस्पॉन्स करती है, तो यह सारी जानकारी आपको इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट के अंदर दे दी जाती है। तो स्टूडेंट्स, इसी तरह मेरे वीडियोस देखते रहिए, मैं और भी आपके सामने बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस लेकर आऊँगी और आपके सारे डाउट्स को क्लियर करूँगी। और तब तक के लिए बाय।